नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rajnish, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, समझाता है। इंडिया से कैसे एक्सपोर्ट करें, इंडिया में कैसे इंपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको उसमें बनाने रहते हैं, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंड करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं इंडिया से Hong Kong एक्सपोर्ट करने के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Hong Kong जो है काफी कुछ इंडिया से इंपोर्ट करता है और इंडिया से इतने प्रोडक्ट Hong Kong में जाते हैं, कई सारे लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं और एक्स-, और एक्सपोर्ट करके काफी अच्छा पैसा भी कमा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे India Hong Kong को क्या-क्या एक्सपोर्ट कर रहा है, आपको किस तरीके से एक्सपोर्ट करना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको उसमें बनाने रहेंगे और कितने बिलियन डॉलर या मिलियन डॉलर का कारोबार जो है एक दूसरे के साथ हम कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रोडक्ट आता है यहाँ पे दोस्तों जेम्स एंड ज्वेलरी का, जो करीब 6.73 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, बिलियन डॉलर का बहुत बड़ी क्वांटिटी जो है इंडियन जेम्स एंड ज्वेलरी की Hong Kong में जाती है। तो अगर आप भी जेम्स एंड ज्वेलरी में काम करना चाहते हैं तो आपका सबसे पहला टारगेट मार्केट जो है Hong Kong होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा हमारा जेम्स एंड ज्वेलरी जा रहा है। उसके बाद सेकंड नंबर पर जो प्रोडक्ट आ रहा है दोस्तों वो है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स। 728.78 मिलियन डॉलर का हमने इलेक्ट्रॉनिक गुड्स का एक्सपोर्ट किया। इंजीनियरिंग गुड्स थर्ड नंबर पे आता है 204.94 मिलियन डॉलर के इंजीनियरिंग गुड्स भी हम Hong Kong में एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो काफी कुछ प्रोडक्ट जो है Hong Kong हमसे इंपोर्ट कर रहा है। उसी में नेक्स्ट प्रोडक्ट आता है ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक केमिकल का, तो 158.47 मिलियन डॉलर का हमने एक्सपोर्ट किया है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, और ये करीब करीब 80% से अप गया है, मतलब 80% ज्यादा ये जो है एक्सपोर्ट किया गया है इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर। उसके बाद लेदर प्रोडक्ट का भी काफी अच्छा डिमांड है Hong Kong में। अगर आप लेदर के बेल्ट बनाते हैं, पर्स बनाते हैं, लेदर जैकेट होता है, लेदर शूज होते हैं, सभी प्रोडक्ट जो है अच्छे से जा रहे हैं Hong Kong में। और 65.82 मिलियन डॉलर का हमने एक्सपोर्ट किया है। ग्रोथ भी 37% की देखी गई है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में। रेडीमेड गारमेंट्स की बात करें और टेक्सटाइल प्रोडक्ट की बात करें तो वो भी आप Hong Kong में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। 65.82 मिलियन डॉलर का जो है हमने रेडीमेड गारमेंट्स का भी एक्सपोर्ट यहां से किया है। उसके बाद मैरीन प्रोडक्ट जो है हमने एक्सपोर्ट किए हैं दोस्तों यहाँ पे 64.88 मिलियन डॉलर के, तो बहुत अच्छा ये भी हमने एक्सपोर्ट किया। उसके बाद कुछ दूसरे प्रोडक्ट हमने एक्सपोर्ट किए हैं 46.20 मिलियन डॉलर का अदर प्रोडक्ट में। एंड ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स भी हमारा बहुत अच्छा एक्सपोर्ट हो रहा है Hong Kong में, 45.02 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया गया है। हालांकि ये 12% डिक्लाइन गया है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, बट स्टिल ये जो है जा रहा है प्रोडक्ट और अच्छे से जा रहा है। 45 मिलियन डॉलर का जो है एक्सपोर्ट किया गया है।
इसके बाद आते हैं meat, dairy and poultry product. तो अगर आप मीट प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, डेयरी प्रोडक्ट में डील करते हैं, पोल्ट्री प्रोडक्ट में डील करते हैं, पोल्ट्री प्रोडक्ट में मतलब आप जो है पोल्ट्री फीड भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इन सब प्रोडक्ट में अगर आप डील कर रहे हैं तो 35.40 मिलियन डॉलर का आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रोडक्ट आपके हैंडीक्राफ्ट आते हैं, 27.13 मिलियन डॉलर का हमने जो है हैंडीक्राफ्ट भी एक्सपोर्ट किया लास्ट फाइनेंशियल ईयर में Hong Kong को। तो Hong Kong देखिए दोस्तों हमसे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हो गया, हैंडीक्राफ्ट हो गया है, एग्रो कमोडिटीज हो गए, पोल्ट्री प्रोडक्ट हो गए, डेयरी प्रोडक्ट है, gems and jewellery, engineering product, सब कुछ हमसे इंपोर्ट कर रहा है। तो काफी बड़ा जो मार्केट है हमारे प्रोडक्ट के लिए Hong Kong, तो आप भी जो है Hong Kong में एक्सपोर्ट करें। यहाँ पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट भी एक्सपोर्ट हो रहा है 23.71 मिलियन डॉलर का। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का एक्सपोर्ट हुआ है 10.12 मिलियन डॉलर का। प्लास्टिक प्रोडक्ट भी हमने यहाँ से एक्सपोर्ट किया है 8.27 मिलियन डॉलर का। तो प्लास्टिक प्रोडक्ट भी आप अच्छा से एक्सपोर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। Cereal preparation and miscellaneous process item हमने एक्सपोर्ट किए यहाँ पे 8.08 मिलियन डॉलर का। उसके बाद स्पाइसेस हमने एक्सपोर्ट किए हैं 5.48 मिलियन डॉलर का। कॉटन यार्न हमने एक्सपोर्ट किया है 5.45 मिलियन डॉलर का। मेन मेड यार्न और फैब्रिक्स हमने एक्सपोर्ट किए हैं 3.86 मिलियन डॉलर के। और राइस भी हमारा बहुत अच्छा एक्सपोर्ट हो रहा है, अभी बासमती राइस ही हमारा जाता है तो 1.82 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हुआ है। हालांकि 32% का डिक्लाइनिंग रेट रहा है कि नॉन बासमती राइस जो है वो बैन हुआ है, तो इस वजह से थोड़ा सा डिक्लाइनिंग स्टेज पे, बट अभी जैसे ओपन होगा सभी राइस का एक्सपोर्ट तो आप जो है इसको बढ़ता हुआ देखेंगे, तो राइस का एक्सपोर्ट भी आप Hong Kong कर सकते हैं। Ceramic product and glassware product में भी 1.68 मिलियन डॉलर का जो है एक्सपोर्ट देखा गया है। कैशू आप कर सकते हैं 1.65 मिलियन डॉलर का। टी आप कर सकते हैं 1.30 मिलियन डॉलर का ऑलरेडी एक्सपोर्ट हुआ है। ऑयल सीड आप कर सकते हैं 1.20 मिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट हुआ है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में। और अदर सीरियल्स मतलब एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के अंदर दूसरे जो सीरियल्स आते हैं उनका जो एक्सपोर्ट रहा है लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 930,000 डॉलर का रहा है। कारपेट का एक्सपोर्ट भी बहुत अच्छा रहा है 600,000 डॉलर का। Mica, coal and other mineral जो है ये करीब करीब 550,000 डॉलर्स के एक्सपोर्ट हुए हैं। Jute manufacturing including floor covering 340,000 dollar का एक्सपोर्ट हुआ है। कॉफी का भी बहुत अच्छा एक्सपोर्ट है Hong Kong में, आप कॉफी, टी सब कुछ एक्सपोर्ट कर सकते हैं। 140,000 डॉलर का। ऑयल मिल आप करेंगे 130,000 डॉलर का। तो ये थे कुछ प्रोडक्ट जो मैंने आपको बताया। काफी प्रोडक्ट आप यहाँ से करें, चाहे वो ऑयल मिल है, चाहे टी प्रोडक्ट है, आप स्पाइसेस में डील करें तो स्पाइसेस Hong Kong में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सभी प्रोडक्ट जो है आप Hong Kong में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे अगर आप Hong Kong एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो। तो डॉक्यूमेंट में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर आप सीखना चाहते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट तो हम लेके आए हैं आपके लिए एक 7 डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसके अंदर आप घर बैठ के सीख सकते हैं इंडिया से कैसे एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया जाए, कैसे बायर बनाया जाए, कैसे पेमेंट लेना है, कैसे शिपिंग करना है, एक्सपोर्ट का प्रोसीजर क्या रहता है। अगर आपके पास भी एक लोकल प्रोडक्ट है जिसको आप इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर सकते हैं तो Connecting India Exim Solution आपको जो है ट्रेनिंग प्रोवाइड कराता है उसके लिए। तो आप हमारी 7 डेज की ऑनलाइन ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव बायर फाइंडिंग करके, लाइव बायर फाइंडिंग को सीख के जो है आप डायरेक्टली अपना बायर बना सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को बाहर विदेशों में बेच सकते हैं। तो ट्रेनिंग के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। डॉक्यूमेंटेशन में आपको क्या-क्या बनाना रहेगा। सबसे पहले जीएसटी लेना है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड लेना है, बैंक से आईडी कोड लगेगा, आरसीएमसी लगेगा, एफएसएसआई सेंट्रल लाइसेंस अगर कोई प्रोसेस फूड में आप डील कर रहे हैं, उसके बाद आपका जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंटेशन आएगा वो ड्यूरिंग द शिपमेंट रहेगा, जैसे कि आपका proforma invoice, commercial invoice, fumigation, shipping bill, phytosanitary document अगर एग्रो प्रोडक्ट आप कर रहे हैं, एफएसएसआई का सैंपलिंग भी पोर्ट पे होता है अगर आप प्रोसेस फूड में डील कर रहे हैं, आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन बनता है और साथ में आपका बिल ऑफ लेडिंग भी यहाँ पे बनता है। तो कुछ डॉक्यूमेंट आपके शिपिंग से पहले बनेंगे, कुछ डॉक्यूमेंट शिपिंग के दौरान बनेंगे। तो इस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन आपके रहते हैं। अब बात करते हैं कंप्लीटली प्रोसीजर की कि कैसे आपको इंडिया से Hong Kong एक्सपोर्ट करना है। देखिए दोस्तों, आप इंडिया के किसी भी पार्ट से हैं, हर जगह से कहीं से भी आप रहें, गाँव में या कस्बों में या शहरों में, कहीं पे भी आप हैं तो वहां से आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आपको अपना नियरेस्ट पोर्ट आईसीडी या सी पोर्ट या एयरपोर्ट चेकआउट करना है कि कहां से आप Hong Kong को एक्सपोर्ट कर सकते हैं और फिर वहां से आपको एक्सपोर्ट करना है। तो यहां पे सबसे पहले आप प्रोडक्ट डिसाइड कर लें कि क्या प्रोडक्ट आपको जो है Hong Kong में एक्सपोर्ट करना है। और जब आप प्रोडक्ट डिसाइड कर लेंगे कि क्या प्रोडक्ट आपको एक्सपोर्ट करना है तो उसके बाद आपको सिंपली अपनी फर्म का नाम डिसाइड करना है, उसका रजिस्ट्रेशन कराना है। फर्म का रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको जो है एक करंट अकाउंट ओपन कराना है बैंक में, वहां से आईडी कोड लेटर लगेगा आपको। फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड डीजीएफटी की वेबसाइट से बनेगा। फिर RCMC registration cum membership certificate लेंगे जो कि प्रोडक्ट पे डिपेंड करेगा कि आप क्या प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फिर आपको आइस गेट पोर्ट रजिस्ट्रेशन आपको कराना है और यहाँ पे फिर आपको सीएचए अपॉइंट करना है, कस्टम हाउस एजेंट जो आपके प्रोडक्ट का कस्टम क्लियरेंस कराएगा। उसके बाद आपको बायर ढूंढना है, जब आपको बायर मिल जाएगा उसको प्राइस देना है, सैंपल मांगा गया तो सैंपल भेजना है और उसके बाद उससे ऑर्डर आएगा। यहाँ आपको पेमेंट डलवा लेना है, पेमेंट डलाने के बाद आपको मटेरियल डिस्पैच करना है और आपका सीएचए उसका कस्टम करा के मटेरियल को आपके बायर को शिप कर देगा। और जो भी डॉक्यूमेंट आपके यहाँ पे पोर्ट पे बनेंगे वो डॉक्यूमेंट आपको भेजे जाएंगे, फिर वो डॉक्यूमेंट आपको बायर को कुरियर करने होते हैं। तो इस तरीके से जो है आप इस प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको export-import सीखना है, बाकी कई लोगों की तरह आप भी अपने लोकल प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में सेल कर सकते हैं। हमने कई लोगों को सिखाया जो अपना export-import बिजनेस कर रहे हैं। आपको ट्रेनिंग में बताया जाएगा कि कैसे इसका प्रोसीजर रहता है, डॉक्यूमेंटेशन कैसे बनाना है, बायर कैसे ढूंढना है, पेमेंट कैसे लेना है, शिपिंग कैसे करना है, सब कुछ जानकारी आपको ट्रेनिंग में दी जाती है। तो और किसी भी तरीके के डॉक्यूमेंटेशन, रजिस्ट्रेशन या ट्रेनिंग की जानकारी के लिए आप हमें जो है स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हमारे बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.connectingindiaeximsolution.co.in पर भी विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.